Hello everyone, welcome to jac guide. इस वीडियो में मैं आप लोगों को class 9 के हिंदी का मॉडल सेट नंबर 2 बताने वाला हूं। आप लोगों को इस वीडियो को बहुत ही अच्छे पूर्वक देखना है और समझना है कि आप लोगों को मॉडल सेट नंबर 2 में कौन कौन से गद्यांश और कौन कौन से पद्यांश और कौन सा लेटर दिया हुआ है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को गद्यांश और पद्यांश और लेटर को बहुत ही अच्छे तरीके से बनाने के लिए सिखा दूंगा। अगर आप लोगों ने सेट नंबर 1 का वीडियो नहीं देखा होगा तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग सेट नंबर 1 का भी वीडियो जरूर देख लेंगे। और मैं सभी विषयों का भी इसी तरह से बना करके अपलोड कर दिया हूं, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेक करेंगे, वहां पर आप लोगों को सभी वीडियो का लिंक मिल जाएगा, प्लेलिस्ट भी आप लोगों को मिल जाएगा। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि गद्यांश को कैसे सॉल्व करें। गद्यांश को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को सबसे पहले मेरे अकॉर्डिंग आप लोग पहले क्वेश्चंस को पढ़िए कि कौन कौन क्वेश्चंस आप लोगों को पूछे गए हुए हैं। ओके, जब आप लोग पता चल जाएगा कि कौन कौन सा क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया है, तो जब आप पैसेज को पढ़ेंगे तो आप लोग को तुरंत ही पता चल जाएगा कि अरे यार यही क्वेश्चन तो हम लोग को एग्जामिनेशन में पूछा है। ओके, तो चलिए चलते हैं, अब हम लोग बनाते हैं अच्छे पूर्वक से। तो क्वेश्चन नंबर 1 में हम लोग को दिया हुआ है कि आज की प्रमुख समस्या क्या है। क्वेश्चन नंबर 2 में दिया है कि जंगलों के काट कटने से क्या हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 3 में है शीशे का जहर किस अंग के तंतुओं को नष्ट कर देता है। क्वेश्चन नंबर 4 में दिया हुआ कि एक वृक्ष 50 वर्षों में लगभग कितनी ऑक्सीजन देता है और प्रदूषण में कौन सा उपसर्ग है, ये हमें सभी इस पैसेज से ढूंढने हैं। ओके, तो चलिए चलते हैं, अब हम लोग पैसेज को मैं आपको अच्छी तरीके से समझाता हूं कि क्या है। सो पूरा वायु प्रदूषण आज की प्रमुख समस्या है। तो वायु प्रदूषण जो है आज की दुनिया का सबसे प्रमुख समस्या है। ओके, ये चीजें आप लोगों को अच्छी पूर्वक याद रखनी है। तो इसका आंसर हमें फर्स्ट का आंसर मिल गया, वायु प्रदूषण। तो वह पहला का जवाब दे देते हैं हम लोग, वायु प्रदूषण यानी बी में है तो बी हमारा राइट हो जाएगा। ओके, अब चलिए आगे पैसेज को पढ़ते हैं कि जंगलों के कटने तथा खनिज ईंधनों के जलने से वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा दिनों दिन बढ़ रही है। तो दूसरा क्वेश्चन का हमें जवाब मिल जाता है कि वायु में किस चीजों की मात्रा बढ़ रही है जंगलों को काटने से, तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो है वह पूरी तरह से बढ़ रही है। क्वेश्चन नंबर 2 हमें मिल गया। अब हमने आगे बढ़ते हैं। विश्व पर्यावरण विकास आयोग के अनुसार औद्योगिकरण के पूर्व आयु और सॉरी वायु के प्रति 10 लाख में 280 कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड थी। यह घनत्व 80 के दशक में 340 पहुंच गया तथा 21वीं शताब्दी के मध्य से अंत तक जाने में लगभग 560 जो है तक पहुंच जाएगा। समझ सकते हैं कितनी गंभीर स्थितियां बनी हुई है। वातावरण में छोड़ा जाने वाला धुआं अब सामान्य लकड़ी का धुआं ना होकर अब उसमें कार्बन डाइऑक्साइड के साथ ही साथ नाइट्रस ऑक्साइड, धूल जैसे पदार्थों का अधिवक्य भी हो रहा है। ओके, ये सब समझते जाएंगे आप लोग। धातु कणों में सीसा, पारा, निकल, क्रोमियम, तांबा आदि होते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री का हमें यहाँ से जवाब मिल जाएगा। शीशे के जहर से मानव मस्तिष्क के तंतु नष्ट हो जाते हैं। ओके, मैंने अंडरलाइन कर दिया हूं ताकि आप लोग अच्छे से समझ आए। तो शीशे का जहर से क्या चीज का नुकसान हो रहा है, तो मानव मस्तिष्क के जो तंतु होते हैं वह नष्ट होते हैं। ओके, सभी पैसेजों को अच्छे तरीके से आप लोग इसी तरह से रीड आउट करते जाइएगा। निकल क्रोमियम से श्वास लेने में कष्ट होता है, ठीक है। फोम, रबर, रेफ्रिजरेशन, एरोसोल कारखानों में वातावरण में घुलती गैस से परमाणु सॉरी प्राणवायु के स्रोत ओजोन परत के टूटने का खतरा उन्नीस सौ छियासी में विदित हुआ। अंतरिक्ष में विभिन्न उपग्रहों को स्थापित करते समय वायुमंडल की ओजोन प्रभावित होती है। विष भरी गैसें भवनों को भी प्रभावित करती हैं। वृक्ष वातावरण को शुद्ध करते हैं। ये बात अभी इस युवा जनरेशन को भी समझनी होगी। आपका चौथा नंबर का जवाब यहीं पर मिलने वाला है कि एक औसतन श्रेणी का वृक्ष 50 वर्षों में पचास हजार किलोमीटर ऑक्सीजन देता है। समझ लीजिए कि मतलब एक वर्ष में एक हजार किलोमीटर ग्राम हमें क्या दे देता है, ऑक्सीजन दे देता है। तो इसमें हमारा जो है पचास वर्षों में क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पचास हजार किलोग्राम। ओके, आगे देखिए, इन्हें काटकर मनुष्य वातावरण के संतुलन को बिगाड़ रहे हैं। ये हंड्रेड परसेंट राइट है। अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए हम लोगों ने बहुत सारे जंगल को बर्बाद कर दिए हैं और वायु प्रदूषण को बढ़ावा दे रहे हैं। ये हंड्रेड परसेंट बात है, इसमें कोई भी गलती नहीं है, ठीक है। चलिए देखिए, हमें पांचवा सवाल क्या चीज था कि प्रदूषण में कौन सा उपसर्ग है, तो प्रदूषण में प्रा उपसर्ग है। ओके, ये ध्यान रखेंगे। अब आगे देखते हैं हम लोग, दूसरा में भी हम लोग को गद्यांश ही दिया हुआ है। इस गद्यांश को भी हम लोग को अच्छे पूर्वक पढ़ना है और इनके सही विकल्पों को चयन करके हमें जवाब देनी है। ओके, तो इसमें भी देखिए सबसे पहले कौन कौन क्वेश्चंस आप लोग को पूछे हैं। हम पुस्तकों का अध्ययन क्यों करते हैं, हम पुस्तकों का अध्ययन क्यों करते हैं, इस पैसेज के अकॉर्डिंग हमें इन्हें जवाब देनी है। ओके, सच्चा साहित्य हमें क्या देता है, ये हमें ढूंढना है इस पैसेज में। एक निरक्षर व्यक्ति दुनिया का अध्ययन कैसे करता है, ये हमें जाननी है। क्वेश्चन नंबर नाइन, अध्ययन का अभिप्राय क्या है, ये भी हमें जानना है। व्यवहारिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है, ये भी हमें इस पैसेज में ढूंढने हैं। ओके, तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं और समझते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का जवाब हमें यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। हम केवल सीखने के लिए ही पुस्तकों का साथ साथ नहीं ढूंढते, आनंद के लिए भी हम उनके पास जाते हैं। यानी इसका जवाब हो जाएगा सीखने के लिए, और दूसरी बात हम आनंद के लिए भी किताबों का अध्ययन करते हैं। ओके, तो पहला का हमारा डी जवाब हो जाएगा, सीखने तथा आनंद के लिए प्रयोग में लाते हैं। मैं ज्यादातर पैसेज पढ़ के आप लोग को नहीं सुनाऊंगा, जहां से आंसर है मैं वहीं से आप लोग को हाईलाइट कर दिया हूं, आप लोग जरूर रीड कर लीजिएगा। देखिए, सच्चा साहित्य आनंद देता है। क्वेश्चन नंबर टू में आप लोग को जो पूछा था कि सच्चा साहित्य हमें क्या देता है, तो सच्चा साहित्य हमें आनंद देता है। ऑप्शन नंबर डी हमें सही हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखो कि यहाँ से आप लोग को जवाब मिलेगा कि एक निरक्षर व्यक्ति भी देख सुनकर, मिलजुल कर, देश भ्रमण करके, लोगों की सेवा करके, परिस्थितियों के धक्के खाकर, कभी कुछ खोकर, कभी कुछ सीखकर दुनिया का अध्ययन कर सकता है। तो आप इसका जवाब देख सकते हैं कि एक निरक्षर व्यक्ति दुनिया का अध्ययन कैसे कर सकता है, तो आप समझ सकते हैं देश भ्रमण और अवलोकन करके सब चीजों को सीख सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, अध्ययन का अभिप्राय क्या है? तो अध्ययन का अभिप्राय है स्वयं अध्ययन करना। ओके, स्वयं पढ़ना मानी। और क्वेश्चन नंबर टेन, व्यवहारिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो इसका प्रत्यय व्यवहारिक इक आ रहा है ना, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ओके, अब खंड बा में आपका प्रश्न संख्या ग्यारह से पंद्रह तक आपका दिया हुआ है। इसमें आप लोग ध्यान देंगे कि आप लोग को आप पत्र लेखन से सवाल को पूछा है, आप लोग को पत्र भी अच्छे तरीके से जवाब देने के लिए सीखना होगा। देखिए परीक्षा भवन डेट क्या है यहाँ पर पता नहीं, और हमें यहाँ पर कोई ऑप्शन यानी ग्यारह बारह कुछ लिखा नहीं, तो हम लोग ये नहीं जानना है कि हमें यहाँ पर कुछ भरने के लिए नहीं दिया है। हमें एक मित्र के पास लेटर लिखना है जो कि आपके बर्थडे पार्टी के वगैरह इन्वाइटेशन का है ये वाला, तो आप अच्छे से समझ जाइएगा। देखिए क्या लिखा हुआ कि प्रिय मित्र सप्रेम नमस्ते, कैसे हो दोस्त, तुम्हारी ऑप्शन नंबर आप हम ग्यारह में जाते हैं, बोल रहे हैं प्रतीक्षा, आगमन, प्रस्थान, लौटने, तो इसमें ऑप्शन नंबर का आपका सही हो जाएगा प्रतीक्षा में मेरे जन्म दिवस का स्वाद कुछ फीका ही रहा। मैं सुबह से तुम्हारी राह देख रहा था, परंतु ना तुम आए ना तुम्हारा संदेश आया। आज ही मुझे खबर मिली कि तुम बाहर गए हुए थे। ओके, ये बहुत अच्छी तरीके से रही। प्रिय सुमित, इस बार मेरे खाली जगह पर सभी सगे संबंधी तथा कक्षा के कई मित्र उपस्थित थे। अब देखिए यहाँ पर इस बार मेरे क्या हो जाएगा, मेरे जन्म दिवस, क्योंकि ये जो चीजें थी वह क्या चीज था, जन्म दिवस के अवसर पे उसने इनविटेशन दिया हुआ था। यहाँ पर हो जाएगा जन्म दिवस पर सभी सगे संबंधी और यहाँ तक कि उसके साथ सहपाठी जो लोग थे वह भी उपस्थित थे। दोपहर एक बजे केक काटा गया। उसके बाद देखिए उसके बाद क्या हुआ, केक काटा जाएगा तो उसके बाद सब लोग खेलेंगे, कूदे कूदेंगे, या तो उन्हें प्रतिभोज के रूप में देखिए जन्म दिवस में क्या किया जाता है, खाना वगैरह खिलाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, प्रतिभोज का प्रबंध था। ठीक है, दीदी और जीजा जी भी आए थे, इसीलिए घर भर में उत्साह था। मेरे मित्र भी तुम्हें याद कर रहे थे। संबंधियों की ओर से ढेर सारे उपहार मिले। पूरा दिन खुशियों से भरा रहा होगा या इससे कुछ रिलेटेड होगा। तो देखिए हंसी खुशी, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। तो क्या होगा, पूरा दिन जो है हंसी खुशी में बीता, यानी समय उन लोगों को मिलने जुलने यार ये सब चीजों में खत्म हो गया। सॉरी किधर गया, हाँ बीता। समय मिलने पर जरूर आना। अपने दोस्त को देखिए इस तरह से भी लिखा जाता है कि जब समय मिलेगा तो तुम जरूर आ जाना एक बार मिलने जुलने के लिए। आगे देखते हैं क्या बोल रहा है कि माता पिता को मेरे ओर से क्या लिखेंगे आप लोग, सादर प्रणाम। ठीक है, यही ऑप्शन में आप लोग को जवाब देना है। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी सादर प्रणाम। अब यहाँ पर देखो अगर खाली जगह रहता था आप जो भी नाम वगैरह रहता वो फिल कर देना है ना, अच्छे से बना लेना। अब देखते हैं हम लोग खंड सा, प्रश्न संख्या सोलह से लेकर पच्चीस के बीच में हमें बनाना है। निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प को पसंद करने हमें या तो चूज करना है। क्वेश्चन नंबर 16, कवि का सही स्त्रीलिंग में से क्या है, है ना, कवि का सही स्त्रीलिंग इनमें से क्या है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कवयित्री। ओके, क्वेश्चन नंबर 17, अध्यापिका का बहुवचन होगा। अध्यापिका का जो बहुवचन होगा ऑप्शन नंबर बी अध्यापिकाएं। ओके, जरूर याद रखेंगे, आप लोग के एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, इसीलिए आप लोग को मेरे साथ साथ याद जरूर करते जाना है और अपने दोस्तों में तो जरूर शेयर कीजिएगा। ओके, इस बात को जरूर ध्यान रखेंगे, आप लोग का बहुत ही दोस्तों को फिर फायदा मिलेगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 18, इनमें से परिणामवाचक विशेषण कौन है? इनमें से जो परिणामवाचक विशेषण है वह आपका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, एक तोला सोना परिणामवाचक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर 19, इनमें से सरल वाक्य का उदाहरण कौन है? तो इनमें से जो सरल वाक्य का उदाहरण है ऑप्शन नंबर ए, पानी बरस रहा है। क्वेश्चन नंबर 20, इनमें से आग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। यानी देखिए अग्नि है आपका, पावक है, जल, अनिल जो है आपका आग का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21, आग बबूला होना मुहावरे का अर्थ है। आग बबूला होना मुहावरे का अर्थ है क्रोधित होना। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। 22 नंबर क्वेश्चन को देखिए आप कि क्या है कि निम्नांकित वाक्यों में कर्ता के ने चिन्ह का सही प्रयोग किस वाक्य में हुआ है। ओके, तो 22 नंबर का बी सही हो जाएगा, प्रेमचंद ने कहानी लिखी। क्वेश्चन नंबर 23, 23 में क्या है, हर्ष का सही विलोम क्या होगा? तो हर्ष का जो सही विलोम हो जाएगा विषाद। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट है। 24 नंबर क्वेश्चन देखिए, चीर चीर का सही अर्थ भेद कौन सा होगा? तो चीर चीर का सही अर्थ भेद जो है वह आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कपड़ा पुराना। क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इनमें से जो ऑप्शन नंबर डी है वह आपका सही है, उसके प्राण सुख गए, यही वाक्य शुद्ध है। क्वेश्चन अब देखिए खंड दा में चलेंगे, पाठ्य पुस्तकों से आप लोग का सवाल है। क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर 40 तक आप लोग को यहाँ से सवाल देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर 26 में देखिए क्या लिखा हुआ है कि हीरा और मोती के स्वामी का नाम क्या था? तो हीरा और मोती के स्वामी का जो नाम था वह झूरी था। ओके, क्वेश्चन नंबर 27, लेखक राहुल सांकृत्यायन का सह यात्री कौन था? तो लेखक राहुल सांकृत्यायन का जो सह यात्री था और 27 का बी नंबर सुमिति था। ओके, क्वेश्चन नंबर 28, सांवले सपनों की याद पाठ के लेखक कौन है? तो सांवले सपनों के पाठ के लेखक जो है वह जाबिर हुसैन जी हैं। क्वेश्चन नंबर 29, किस ब्रिटिश ने देवी मैना पर दया भाव दिखाई? तो 29 का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, सर थॉमस हे ने जो देवी मैना जी थी उन पर दया भाव दिखाते हैं। क्वेश्चन नंबर 30।
निम्नांकित कथनों में से सही कथन को चुने। तो इसमें से सही कथन जो है ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। लोग तो इत्र क्या लिखा है, चुपड़ कर फोटो खिंचाते हैं, इससे फोटो में खुशबू आ जाए, यही आपका राइट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, मनुष्य ईश्वर को कहाँ नहीं ढूंढता? तो मन जो है वो कहाँ नहीं ढूंढता, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा, खेल के मैदान में उसे नहीं खोजता, ठीक है। और देखिए मंदिर में खोजता है, मस्जिद में खोजता है, जो क्रियाक्रम है तो हम लोग देवता को तो खोजते ही हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, पाठ्य पुस्तक में संकलित रस खान की कविता किस छंद में वर्णित है? तो यह आपका ऑप्शन नंबर डी हो सही हो जाएगा, सवैया। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सॉरी थर्टी थ्री, कैदी और कोकिला के कवि कौन हैं? तो कैदी और कोकिला के जो कवि हैं वह माखन लाल चतुर्वेदी जी हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, कवि ने मरकत डिबे सा खुला किसे कहा है? तो कवि ने मरकत खुले से जो डिबा है उसे कहा है गांव को। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, मेघ आई कविता में किस ऋतु का वर्णन हुआ है? मेघ आई कविता में किस ऋतु का वर्णन हुआ है? तो थर्टी फाइव का ए नंबर हो जाएगा आपका, पा, पावस ऋतु का वर्णन हुआ है। ओके, थर्टी फाइव का ये है। थर्टी सिक्स का, इस जल प्रलय में नामक निबंध में किसका वर्णन हुआ है? तो थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर डी, बाढ़ का वर्णन हुआ है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, रीढ़ की हड्डी किस प्रकार का पाठ है? तो रीढ़ की हड्डी जो है वह एकांकी पाठ का प्रकार है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, माटी वाली ने दो रोटियां में से एक रोटी क्यों छिपाई? तो थर्टी एट का डी हो जाएगा, बूढ़े पति के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, मेरे संग की औरतें पाठ की लेखिका मृदुला गर्ग अपने भाई बहनों में किस स्थान पर थी? तो अपने भाई बहनों में दूसरे स्थान में थी। रीढ़ की हड्डी पाठ में विवाह योग्य लड़का का क्या नाम है? तो विवाह योग्य लड़का का नाम शंकर था। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें, और दूसरी बात, जो लोग नए हैं वो लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे और अपने मित्रों में भी जरूर शेयर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेक करेंगे।